हेलो गुड मॉर्निंग फ्रेंड फिर से हम डेली करन्ट सफ़ेर का डोज लेकर आ गए है इंपोर्टेट क्वेस्चन्स फोर UPSC और ओल कॉंपिटिटिव एक्जाम अगर आप UPSC और अधर कॉंपिटिटिव एक्जाम की प्रिप्रेशन कर रहे हो तो प्लीज हमारी चैनल को सस्क्राइब कीजिए राडिया एकेडमी को यहाँ पे आपको डेली करन्ट सफ़ेर के डोज मिलते रहेंगे 21 फेबरुवारी 2023 के रिलेटेड हमने यहाँ पे टोप 10 मोस्ट आयम पी क्वेस्चन्स निकाले है अगर आपको यह हमारे क्वेस्चन्स अच्छे लगे तो प्लीस हमारी चैनल को सस्क्राइब कीजिए राडिया एकेडमी को लेट स्टाब त्वेश्चन वन 21 फेबरुवारी 2023 को कुंसा दिन मनाईा जाता है 21 फरवरी को कुंसा दिन मनाईा जाता है 21 फरवरी को अंतर राष्ट्रिय मात्रू भासा डिवस के तोर पर मनेया जाता है और UNESCO ने सन 1999 में ये गोशना कही थी कि 21 फरवरी को अंतर राष्ट्रिय मात्रू भासा डिवस यानि कि इंटरनेशनल मदर लेंग्वेज डे के तोर पर सेलिब्रेट किया जाएगा और 21 फरवरी को अंतर राष्ट्रिय मात्रू भासा डिवस बनाने का मक्षत ये है कि अपनी मात्रू भासा लेंग्वेज और कल्चर लेंग्वेज और कल्चर को प्रमोट कर सके इसके लिए अंतर राश्रिय मात्रू बासा दिवस 21 जन्वरी को UNESCO के मुताबिक 21 फरवरी 1999 को हर साल 21 फरवरी को अंतर राश्रिय मात्रू बासा दिवस सेलिब्रेट किया जाएगा तो पहली बार 2000 में 21 फरवरी 2000 में अंतर राश्रिय मात्रू बासा दिवस सेलिब्रेट किया गया था और UNESCO का फुल फोर्म क्या होता UNESCO यानि की युनाइटेड नेशन युनाइटेड नेशन एज्यू केस्टनल साइन्टिफिक 2 कल्चर ल और्गेनाइजेशन कल्चर रल ओर्गेनाइजेशन यह हमारा question number one है question two question two हाल ही में कहाँ APJ अब्दुल कलाम satellite vehicle mission 2023 की launch किया गया so हाल ही में तमिन नाडू में हाल ही में तमिन नाडू में APJ APJ अब्दुल कलाम satellite vehicle mission 2023 को launch किया गया है और यह launch APJ अब्दुल कलाम International Foundation and Space Zone of India ने किया है और इसके तहट और इसमें APJ अब्दुल कलाम satellite vehicle mission में 100 government school के student 200 प्लस student और 200 प्लस student ने हिसा लेया था इस mission में 100 government school के 200 प्लस student ने हिसा लिया था इस mission में और 6th से लेके 12th standard के 5000 से भी ज्यादा student ने एक सो पच्चास PICO satellite की तैयारी करने की training भी यहां पर दी गई है और सफलत अपुर्वक इस training को पूराख भी किया गया है एक सो पच्चास PICO satellite पी आई सीओ सेटेलाइड बार सो केजी से less than बार सो केजी बार सो केजी से कम वाला उपग्रह उसे हम पी आई सीओ यानि की छोटा उपग्रह कह सकते हो सो एक सो पच्चास जैसे छोटे उपग्रह यहां पे 6th से 12th स्टांडर्ड के 5000 प्लस स्टुडेंट ने इस मिशन के तहट training ली है सो हाल ही में तमिन लाडू में एपी जे अब्दुल कलाम सेटेलाइड वहिकल मिशन 2023 को सफलता पुरुवक लॉंच किया है सो यह हमारा question number 2 है question 3 भारत की सबसे बड़ी प्लेट को किस बोलिवुड एक्टर का नाम दिया गया है सो हाल ही में भारत की सबसे बड़ी प्लेट डेस की सबसे बड़ी प्लेट का नाम सोनु सुद रखा है सोनु सुद के नाम पर रखा है और यह प्लेट भारत की सबसे बड़ी प्लेट जिसमेत जेल मंडी नाम को होटल में बनाई गई है और वो होटल हैदराबाद स्थीट है हाल ही में सोनुसूत के नाम पर भारत की सबसे बड़ी प्लेट का नाम रखा गया है यह हमारा question number 3 है question 4 question 4 हाल ही में कहां नहीं चलेगी bike taxi तो हाल ही में दिल ही में नहीं चलेगी bike taxi दिल्ही के Transportation Council Department में हाल ही में एलान किया है कि दिल्ही में बाइक टेक्सी नहीं चलेगी अगर एसा हुआ तो पहली बार आप पकड़े जाओगे तो 5000 का डंड होगा दूसरी बार आप पकड़े जाओगे तो 10,000 का डंड होगा और Aggregates के लिए यहाँ पर एक लाख रुपे का डंड है एगरीकेट यानी कि कोई कमपनी पेसेंजर को ड्राइवर के साथ जोडती है तो उसे एक एग्रिकेट यानि कि एक समू एक और्गेनाईजेशन को एग्रिकेट कहते है एग्रिकेट ने अगर ये वहिकल एक्ट तोड़ा तो एक लाख रुपे का जूर्माना होगा पहली बार कोई सामन्य नागरी की ऐसा करता है तो पांच हजार और दूसरी बार दस हज पांचार का जूर्माना होगा सो यह हमारा question number four है question five अब बाफास एवर्ड 2023 में किसने जिता कुंसा एवर्ड बी ए एफ एस बाफास एवर्ड में सो हाल ही में ब्रिटीज एकेडमी फिल्म एवर्ड ब्रिटीज एकेडमी फिल्म एवर्ड जिसे बाफवास के नाम से जाना जाता है ब्रिटीज एकेडमी फिल्म फिल्म एवर्ड हाल ही में लंडन में हाल ही में लंडन में 19 फेबरुवारी को 19 फेबरुवारी को हुआ था जिसमें यहाँ पर best film से लेके best actor actress तक किसको यहाँ पर award मिले है वो हमने यहाँ पर list प्रोवाइड की है first यहाँ पर all quite on the western front all quite on the western front नामक film को यहाँ पर best film का award मिला है BAFS में best film का award all quite on the western front को मिला है और best director का award best director का award यहाँ पर Edward Berger को मिला है Edward Berger को हल ही में best director का award मिला है और Edward ने all quite on the western front बने है उसके वो director है उस film को best film का award भी मिला और उस director को best director का भी award मिला है तो यहाँ पर यह important question है और उसके बाद केट केट बाल्चेट को best actress for tar best actress for tar film के रिए best actress का award मिला केट बाल्चेट को और उसके बाद ओस्टिन बटलर को बेस्ट एक्टर फॉर्म एल्विस का award मिला यहाँ पर बेस्ट फिल्म बेस्ट डाइरेक्टर बेस्ट एक्ट्रिस बेस्ट एक्टर का जो award मिला है वो हमने यहाँ पर सोट लिस्ट की है यह हमारा question number five है question six question six दुनिया भर में तीसरी सबसे अधिक कमाई करने वाली फिल्म कौन सी है सो अवतार अवतार टू अवतार टू अवतार टू अवतार द वे ओफ द वंडर दुनिया की सबसे अधिक कमाई करने वाली फिल्म है और उसका collection box office collection two point two four four billion two point two four four billion यानि की इंडियन रुपिस में 185 अरब अरब का collection करके वो दुनिया की तीसरी सबसे कमाई करने वाली फिल्म बन गई है अवतार द वे ओफ वोटर और और ट्रेड ट्रेड एनालिसिक ट्रेड एनालिस्टिक रमेस बाला ट्रेड एनालिस्टिक रमेस बाला के मुताबिक अवतार 2009 में जो फिल्म आई थी फर्स्ट अवतार उसने two point nine two three billion की कमाई करी है और two point nine two three billion यानि की 241 अरब कलेक्शन के साथ वो दुनिया की सबसे अधिक सर्वादिक कमाई करने वाली फिल्म है नंबर वन पे आउता टू थाउजन नाइन उसके बाद यहाँ पे एवेंजर्स एंड गेम आती है एवेंजर्स एंड गेम 2.799 बिलियन 2.799 बिलियन यानि की 2.231 अरब करोड के अरब के साथ यह सेकंड सर्वादिक कमाई करने वाली फिल्म है और थर्ड फिल्म हाल ही में बनी है आउतार 185 अरब का उसका कलेक्शन है यह हमारा क्वेस्चन नंबर 6 है क्वेस्चन 7 उत्तर भारत का पहला परमाणू सयंत्र किस राज्य में होगा स्थापित उत्तर भारत का पहला परमाणू सयंत्र यानि की नुकलियर प्लांट उत्तर भारत में पहला नुकलियर प्लांट कहां पर बनाया जाएगा किस राज्य में बनाया जाएगा सो हाल ही में केंदरी मंत्री मेंबर ओफ लोकसबा चितेंद्र सिंग चितेंद्र सिंग ने हाल ही में बताया गोरकपूर हरियाना के गोरकपूर में हरियाना के गोरकपूर में उत्तर भारत का उत्तर भारत का पहला नुकलियर प्लांट नुकलियर प्लांट डेवलोप्ट कर देंगे और इससे पहले दक्सिन साउथ इंडिया में साउथ इंडिया में तमिन नाडू और तमिन नाडू और अंधर प्रदेश में नुक्लियर प्लांट डेवलोप हो चुके हैं पस्चिम इंडिया में पस्चिम भारत में यहां पर महराष्ट्र में भी नुक्लियर प्लां नमें पहली बार परमानु सयंत्र यानि की न्यूक्लियर प्लांट डेवलोप्ट होगा तो यह हमारा question number question eight retired Brigadier B.D. मिस्रा ने हाल ही में कहां उप राजिय पार के पाल के तोर पर सपतली सो हाल ही में B.D. मिस्रा ने लदाख के उप राजिय पाल Lieutenant Government of Ladakh Ladakh के उप राजिय पाल के तोर पर B.D. मिस्रा ने हाल ही में सपतली है और Chief Justice of Jammu Kasmir and Ladakh High Court N. Koteishwar Singh ने B.D. मिस्रा को Ladakh के उप राजिय पाल के तोर पर सपत डिलाई है और इससे पहले Ladakh केंदर सासित Ladakh के केंदर सासित होने के बाद से पुर्वा I.A.S. पुर्वा I.A.S. ओफिसर राधा क्रिश्नम माथूर राधा क्रिश्नम माथूर लदाक के उप राजिय पाल थे इसके बाद हाल ही में B.D. मिस्रा उप राजिय पाल बने लदाक के यह हमारा क्वेस्चन नमबर 8 है क्वेस्चन 9 हाल ही में किस कंपनी ने लौंज की पेड ब्लू टिक सर्विस फेस्बूक इंस्टाग्राम की पेरेंट कंपनी मेटा ने हाल ही में मेटा वेरिफिकेशन नमक प्रोजेक्ट लौंज किया है मेटा वेरिफिकेशन और यह मेटा वेरिफिकेशन एक सस्क्रिप्शन सर्विस है यह एक सर्विस है जो सस्क्रिप्शन है आपको पैसे देकर यह सर्विस को खरिदना होता है यह एक सस्क्रिप्शन सर्विस है मेटा वेरिफिकेशन और इसमें आप गवर्मेंट आईडी के के त्रीच के थ्रूब अपना register कर्वा सकते हूं water अईडी और पान काड के जर्य कोई भी गवर्बेंट अइडी एडी के त्रूब ऑर यह subscription ले सकते हो और आपको इंस्टाग्राम और फेस्वूक में ब्लू टिक सर्विस मिल जाएगी और मेटा के सीयो मार्क जुगर्बर्ट में हल ही में बताया है कि मेटा वेरिफिकेशन वेब के लिए 11.99 पर मन्थ डोलर 11.99 डोलर पर मन्थ और आई ओएस के लिए 14.99 पर मन्थ चार्जिस रहेगा तो यह हमारा क्वेस्चन नंबर 9 हैं क्वेस्चन 10 हाल ही में कौनसी 5 कंपनिया का बाजार पुंजी करन पिछले सब्ता 95,000 करोर से अधिक रहा है सो हाल ही में रिलाइंस इंडस्ट्री का पिछले सब्ता बाजार पुंजी करन 17,000 करोड सेकंड नंबर पर है ICIC Bank HDFC और ITC और LTEL इन 5 कंपनियों के बाजार पुंजी करन पिछले हपते अधिक रहे हैं और यहां पर जो कंपनी है 5 कंपनी उसके बाजार पुंजी करन में गीरावट आई है पिछले सब्ता में TCS HDFC Bank Infosys HUL और SBI इन 5 कंपनियों के बाजार पुंजी करन में गीरावट आई है और 2023 के रिलेटेड हमने यहां पर टोप 10 क्वेस्चन्स प्रोइड किया और वो टोप 10 क्वेस्चन्स आपको अच्छे लग गया तो प्लीज हमारी चैनल को सब्सक्राइब किजिए राडिया एकडमी को